नमस्कार, आप देख रहे हैं news one eleven और मैं हूं आपके साथ शिवानी। धर्म, जात, मर्यादा, ये ऐसी बातें हैं जिसे लेकर हर दिन कोई ना कोई खबर हमेशा सामने आती है। खास करके अगर धर्म के अलावे दूसरे धर्म के या दूसरे जात या बिरादरी के लड़के लड़कियां अगर अपने जात धर्म को छोड़ करके शादी करते हैं तो कहीं ना कहीं समाज उन्हें बहिष्कार कर देता है। हालांकि ये समाज की देन है जहां पे आज के समय में ऐसे नौजवान जो अपने धर्म को छोड़ करके दूसरे धर्म जाति में शादी करते हैं और वो लोग आज के समय में सुरक्षा की मांग करते हैं। जी हाँ, हर दिन हम ऐसी खबरें आपके सामने लेकर के आते हैं जहां पे लड़का लड़की जो है वो सोशल मीडिया के माध्यम से अपना वीडियो बना रहे हैं और सरकार से और पुलिस से अपनी सुरक्षा की गुहार कर लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा ही एक ताजा मामला आया है कटिहार का। एक तरफ सरकार जहां लड़कियों को आगे करने की बात करती है, लेकिन उस दावे के बाद भी क्या लड़कियां आजाद हैं कि अपनी मर्जी से वो शादी कर सके? और शायद इसका जवाब आप सब भी जानते हैं। आए दिन ऐसे मामले हम आपको दिखा रहे हैं, लेकिन ताजा मामला कटिहार का है जहां एक हिंदू लड़की ने अपनी मर्जी से एक मुस्लिम लड़के से शादी कर ली, लेकिन शायद ये बात परिवार वालों को पसंद नहीं आई, जिसके बाद परिवार वाले दोनों के जान के प्यासे बन गए। वहीं इस डर से दोनों महीनों तक गायब रहे और इसी बीच ये खबर भी आई कि लड़की के परिवार वालों ने लड़के के परिवार वालों के घर तोड़फोड़ भी की। हालांकि लेकिन डर दोनों को है अपने घर वालों से और दोनों ही अपनी जान की भीख भी मांग रहे हैं और दोनों ने ही बिहार सरकार और बिहार के डी जी पी से अपनी सुरक्षा की मांग भी की है। और इतना ही नहीं, दोनों ने सुरक्षा की मांग करते हुए अपना एक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाला है।
दोनों को काट के फेंक देंगे। इसी वजह से हम दोनों घर छोड़ के भागे हुए थे। और मेरे घर वाले मेरे ससुराल में जाके ऑफिसर कॉलोनी जाकर उनका घर पूरा तहस नहस तोड़ फोड़, सारा सामान तोड़ फोड़ कर चुके हैं। मैं अपनी मर्जी से कोर्ट में सरेंडर कर रही हूँ। अगर कल को कुछ भी होता है मुझे तो उसके से।
तो वहीं वीडियो वायरल होने के बाद कटिहार पुलिस ने सरस्वती को सकुशल बरामद कर पुलिस सुरक्षा में थाने ले आई और वहीं अपना पक्ष रखते हुए लड़की का कहना है कि जब नेता अभिनेता दूसरे जात में शादी कर सकते हैं तो उससे किसी को ऐतराज नहीं है, तो फिर आम लोगों से क्यों है।
पूर्व में एक अपहरण की मामला दर्ज आया था, सूचना मिली थी, जिस आधार पर प्राथमिकी दर्ज होगी और फरार था। आज उसको बरामद कर लिया गया। थाना प्रभारी विशेष रूप से रुचि लेकर बरामद किया।
किस थाने का मामला था?
सहायक थाने का मामला।
वहीं पुलिस कानूनी प्रक्रिया के बाद आगे बढ़ने की तैयारी में है, लेकिन समाज इस प्रेमी जोड़े को कैसे स्वीकार करता है ये आने वाला वक्त ही बताएगा। दोनों प्रेमी जोड़े जो हैं, हालांकि लड़की हिंदू होने के बावजूद उसने धर्म परिवर्तन करने के बाद लड़के से शादी की, जो लड़का एक आ, मुस्लिम समाज का है, लेकिन कहीं ना कहीं लड़की के परिवार वाले साथ ही साथ लड़के के परिवार वाले भी दोनों की जान के प्यासे बन चुके हैं, जिसके डर से लड़के लड़की दोनों ही कई महीनों तक गायब रहे। वहीं वापस आने के बाद दोनों ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो बनाया और उस वीडियो में क्या कुछ कहा वो तो हम आपको सुना ही चुके हैं, लेकिन सवाल यहाँ ये उठता है कि ऐसी घटनाएं जो हैं वो लगातार हो रही हैं, लेकिन धर्म को लेकर के ऐसे कई बेगुनाहों की जान भी जा चुकी है। हालांकि दोनों ने लव मैरिज की है, लेकिन शादी के शादी करने के बाद भी परिवार वाले जो हैं अपने जात मर्यादा की बात करते हुए उन दोनों की जान के प्यासे बन चुके हैं। वहीं उन दोनों ने डी जी पी से और बिहार सरकार से अपनी सुरक्षा की गुहार लगाई है। बोले वहीं जब Katihar पुलिस ने ये वीडियो देखा तो लड़की को सकुशल वो थाने लेकर के आई और अब अगर हम बात करें तो अब पुलिस के माध्यम से या फिर जिस तरह से कानूनी कार्रवाई होगी उसको लेकर के पुलिस आगे की कदम उठाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं सवाल सबके मन में है, हमारे मन में और आपके मन में भी वही एक सवाल है कि आखिर कब तक धर्म जात बिरादरी को लेकर के लोग जो है वो अपने ही परिवार वालों का खून करते हुए नजर आएंगे। हर दिन कोई ना कोई एक प्रेमी जोड़ा जो है वो दूसरे धर्म समाज के लड़के लड़की एक दूसरे से शादी करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कब तक उन्हें अपने ही परिवार वालों से डर कर सरकार से न्याय की भीख मांगनी पड़ेगी और कब तक वो लोग अपनी जान बचाने के लिए कहीं और छुपते छुपाते नजर आते रहेंगे। तो ऐसे ही खबरों से रूबरू होने के लिए आप हर दिन news one eleven से जुड़े रहिए और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और फेसबुक को भी ज़रूर लाइक करें, हमारे फेसबुक पेज को, ताकि दिन भर की तमाम अपडेट्स हम आप तक लेके आए। नमस्कार।
News one eleven के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।